कैसे करें हम मौनसूर में अपने स्केल्प की ऐसी देखबाल कि हमारा हेयर फॉल बहुत कम हो जाए देखे मौनसूर आयो हेयर फॉल ना हो देट नेक्स पॉसिबल यूनिवर्स में ऐसे अब तक कोई भी चीज नी बनी कोई भी आयरवेदिक या हर्बल या केमिकल ट्रीटमें पत्ते जढते ही जढते हैं मौनसूर में आप के जितने भी डेड़ेयर हैं वो जाएंगे ही दियाएंगे लेकिन इस मौनसूर में घवराय के साथ यहिए बिले नी हैगा मैं आपको तरीका बताती हूं दो या तीर महिनी का जो मौनसूर होता Х Created is अलग-अलग duration होता है, आपको करना क्या है, आपको सिर्फ औसिफ जो oil आप use करते हैं, या जो मैंने formulate करने बताएं हैं, या फिर अगर आप त्वकेश यूजर हैं, तो त्वकेश यूजर के साथ तो कोई बात की जरुवत ही नहीं है, उनको कोई DIY करनी की जरुवत नहीं है, वो सब चीजों में अपने आपको रामबान साबित करता है, तो अगर आप oiling करते हैं, जहां पर आप week में two times या three times oiling करते हैं, मैं आप से ये कहूंगी कि मौनसून के मौसम में अपने बालों में हमीशा तेल डाल के रहे, इससे क्या होगा कि जो भी चिप-चिपाहट होग जो भी गंदगी होगी, जो भी pollution होता है, जो भी sweating होती है, जब आपके hair में oil नहीं होता, तो वो transform होती है एक दूसरे से, like as एक route पे जाके दूसरे से तीसरे क्या होता है, कि जो fresh hair है, वो भी आपके जढ़ने शुरू हो जाते हैं, अगर आप oiling करेंगे, तो oiling आपकी जो fresh shoot है, उसमें as a barrier का काम करती है, dead hair जाएंगे, fresh hair बिल्कुल नहीं जाएंगे, oiling is the must in this monsoon season, तीन महीने का season है, दो महीने का season है, आपको oiling करके रखनी है, और शायद आपने अगर ध्यान दिया हो, तो मैंने पूरी monsoon series में, most probably मैंने ये कोशिश करी है, कि मैं अपनी oiling करके र इस monsoon से अपने बालो को उलाला करे, let's get there with me, hair on location from YouTube, subscribe and hit the bell icon